हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास Redmi 11 Prime 5G का फोन है और आपके फोन पर आप सब लोग आपे SIM card and mobile network सेटिंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सब लोग अपने फोन पर ये सेटिंग कर सकते हैं तो चलिए गाईस वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आपको इसको setting करने के लिए सबसे पहले setting को open कर लेना है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको sim card and mobile network वाला option पे आपको click करना है यहाँ पे आप click करेंगे तो दोस्तो आपके सामने इस तरीके से दिखाएगा तो फिर यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको अपना SIM select कर लेना है जिस भी SIM में आप setting करना चाहते है तो उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देता है तो first में आपको अपना edit name करके name को change करने के लिए आपको option देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप जो है चेंज कर सकते हैं अपने SIM का name वगएरा और साथ इस साथ यहाँ पर आप जो है अपना number वगएरा जो है setting कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको access point name का option आता है तो यहाँ पर आपक्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने इस तरीगे से automatically select network का option आता है तो आप इसको enable रखेंगे तो आपको network में थोड़ा बहुत problem देखने को मिल सकता है तो आप इसको enable कर लिजे और साथ ही साथ यहाँ पर आपको use volte का option आता है तो इसको भी आप enable करके रखेंगे इससे क्या होगा दोस्तो नहीं चलता है internet नहीं चलता है तो अगर आप इसको on करेंगे तो वो भी चलने लगेगा तो आप यहाँ पर call के साथ internet को भी use कर पाएंगे उसके बाद दोस्तो लास्ट में एक और setting बसता है make calls using wifi यानि कि अगर आप यहाँ पर अपने phone पर wifi calling करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसको जो है enable करेंगे तो फिर यहाँ पर आपके phone पर आप सभी लोग wifi calling भी यहाँ पर यूज कर पाएंगे तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे